अब दोस्तो मेरा ना मैं निराशी शॉन नील्स लब के और एक पीजिए में आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं रिवीव करने वाले रियल्मी एरबट को दोस्तो यह जो एरफोन से मैंने इसको पर्चेस किया था और इसको मैंने यूज किया था अभी अच्छा यह पहले बत करे थी इसकी बॉक्स कॉन्टेट्स के वाले में दोस्तो यह पर हपर देख सकते हैं जो Realme Airbirds का जो box है यह छोटा सा एक yellow color का box में आती है जो दोस्तों यह जो box है इसके अंदर आपको एक और box मिलता है जहां पर आपको attach हुआ मिलता है अपना जो earphone और इसके साथ आपको box में मिलता है चार ear cups और दोस्तों यह जो ear cups है यह बहुत ही cool color में आते है और इसका जो color scheme है यह personality दोस्तों मुझे बहुत पसंद आया क्योंकि इसका जो yellow color है यह personality मेरा मुझे बहुत पसंद आया और दोस्तों इसके साथ आपको मिलता है एक user guide जो normal लोग USB नहीं करते हैं तो इसको side में रखते हैं तो दोस्तों अभी बात करते है earphones के build quality के बारे में दोस्तों यह जो earphones है यह बहुत ही अच्छा build quality के साथ आता है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको जो wire है यह एक braided cable मिलता है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो braided cable जो premium earphones में आपको मिलता है परसोनल ली मैं एक EKG का earphones यूज करता हूँ जिसमें एक braided cable है और यह braided cable बहुत ही strong होते है normal cable से और उपर की तरफ आपको normal cables है जो rubber के cables है वो मिलते हैं और इसका जो speaker है यह magnetic है तो यहाँ पर आप इसको चिपका कर इसको रख सकते है अपने गले पर यहाँ पी जहाँ पर रखेंगे यहाँ पर आप इसको चिपकर कर राख सकती है तो दोस्तों इसका जो build quality यह बहुत ही अच्छा है और यह जो cable है यह आप देख सकते है कितना लंबा है normally मैं एक 6 feet का बंदा हूँ तो आप सोच लिजे कि यह cable कितना लंबा है normal जो earphones होते है उससे यह बहुत ही लं में अभी दोस्तों बात करते हैं इसका sound quality के उपर दोस्तों इसका जो sound है यह बहुत ही अच्छा है एकदम balance sound के साथ आता है पर यहाँ पर जो bass है वो थोड़ा सा मुझे कम लगा परसोनाली मैं जो EKG का earphone यूज करता हूँ जो premium earphone है उसमें भी bass थोड़ा सा कम है क्योंकि यह balanced bass है यह कोई Chinese या traditional जो earphones होते है उसकी तरफ मतलब बहुत loud नहीं है यह बहुत ही balanced sound के साथ आती है पर इसका bass मुझे थोड़ा सा कम लगा पर मैं इसको जो phone का equalizer है उसके साथ इसको fix करके जो sound quality है वो मैं इसको balance बना सकता हूँ तो आप इसको कर सकते है पर normally अगर मैं कहूँ तो इसका sound quality वो अच्छा है bass थोड़ा सा कम है पर normally अगर मैं कहूँ एक 500 रुपीस earphone के बारे में तो उस मामले में यह जो earphones है यह perfect है sound में bass अगर थोड़ा सा high होता तो perfect हो bass अगर थोड़ा सा अच्छा हुआ थोड़ा सा है यह मैं नहीं कह रहा हूँ के bass बहुत कम है थोड़ा सा अगर अच्छा हुआ तो बहुत ही अच्छा होता है पर हाँ overall यह earphones perfect है आप इसको खड़ित सकते है यह भाई number one है 500 रुपेस में दोस्तों अगर आप इसको खड़ि अच्छे के फीडियो से लेकर आता है तो तो आज के लिए फिलिए रिकना है दोस्तों स्टेए ट्यून एंड पीस आउट